हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के समक्ष GS Paper 1 का जो सेक्शन 3 का आता है डीआई Data Interpretation, मैं उसमें आपको बारीकी से लिखना बताऊंगा कि कैसे आपको लिखने पर 36 में 34, इसका मतलब कि टोटल 2 क्वेश्चन होते हैं, मतलब 72 में 70 या 72 कैसे ला सकते हैं। मैं सारा आज आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा और साथ ही आपको बताऊंगा कि कैसे आप लिखेंगे तो नंबर मिलेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज मैंने एक हल्का सा क्वेश्चन लिया है क्योंकि आपको स्टेप फॉलो करवाना है और रोज़ का रोज़ मैं ट्राई करूंगा कि डीआई का जितने भी क्वेश्चन बनते हैं और जितने प्रकार के होते हैं सबको मैं डिस्कस करूंगा। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित आलेख का ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए और उसके नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दीजिए। निम्न बार ग्राफ में विभिन्न देशों द्वारा रक्षा व्यय अरबों डॉलर में किया गया है। तो फ्रेंड्स इसमें जो क्वेश्चन है टोटल यहाँ पे आप क्वेश्चन देख सकते हैं 5 क्वेश्चन है, लेकिन टोटल कितने मार्क्स के होते हैं, 36 मार्क्स। तो 5 क्वेश्चन में तो 6 6 6 6 मिल जाएंगे आपको 30 मार्क्स। लेकिन आपको किस प्रकार से इंट्रो लिखना है, क्या डाटा बनाना, मैं आज आपको एक एक करके बारीकी से बताऊंगी कि क्या-क्या इसमें ज़रूरतें हैं और क्या-क्या आपको एग्जाम में लेके भी जाना है। तो सबसे फ्रेंड आपको बता दें कि आपके लिए सबसे अच्छी बात यह है कि आप कैलकुलेटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप जब भी एग्ज़ाम देने जाएं तो अपने साथ एक सिंपल सा कैलकुलेटर साथ में ले जाएं, क्योंकि वहाँ पे कैलकुलेशन जो थोड़ा सा वास्ट होता है, इसलिए आपको ये सहूलियत दिया जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग अभी ग्राफ देखते हैं। इसमें से आप देख सकते हैं कि एक्स वाई एक्सिस है, इसको बार ग्राफ कहते हैं। इसमें भारत का दिया गया है कि क्या रक्षा व्यय व्यय कितना किया गया है। तो जिसमें देख सकते हैं कि भारत 600 अरब डॉलर किया है, पाकिस्तान 420, इसी प्रकार सबका दिया गया है। चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग क्वेश्चन की ओर देखते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या है कि भारत के व्यय और पाकिस्तान के व्यय का अनुपात क्या है। तो हम लोग पहले भारत और पाकिस्तान के व्यय का अनुपात निकालना है। तो क्वेश्चन देखने से पता चल जा रहा है कि 600 अनुपात 420 होगा, जो भी उसका आंसर होगा। लेकिन आपको इतना ही लिखने से आपको 600 मार्क्स, 6 जो मार्क्स हैं नहीं मिलेंगे। तो अगर आपको 6 मार्क्स उठाने हैं तो आपको क्या करना है, सारे स्टेप को फॉलो करना पड़ेगा। तो मैं आज दिखा सिखाऊंगा आपको कि कैसे और क्या-क्या इसमें लिखने की आवश्यकता है जो आपको 6 आउट ऑफ 6 मिल सके एक क्वेश्चन के लिए। दूसरा क्वेश्चन क्या है, सभी 6 देशों का द्वारा औसत खर्च अरब डॉलर में क्या है। तो आपको क्या करना है कि जो जितने भी 6 हैं, जैसे मतलब कि भारत, पाकिस्तान, अमेरिका, रूस, चीन, ब्रिटेन, सबको आपको जोड़ देना है। उसके बाद क्या करना है, कितने देश है टोटल, 6 देश है। तो क्या करना है, उसके जितना भी जोड़ आएगा उसको 6 से डिवाइड कर देना, तो आपका उत्तर आ जाएगा।
तीसरा क्वेश्चन क्या है कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का व्यय भारत की तुलना में कितना अधिक है। तो आप देख लीजिए अमेरिका का 1020 अरब डॉलर है, भारत का 600, इसका मतलब इसका 420 अंश है। तो आपको डायरेक्ट 420 नहीं लिखना है, आपको 4 से 5 या 6 लाइन आपको ज़रूर पूरा करना है, तभी आपको 6 में 6 मार्क्स आपको मिल सकते हैं। चौथा क्वेश्चन क्या है कि भारत के व्यय और औसत व्यय का अनुपात क्या है। तो फ्रेंड्स एक चीज़ आपको ये भी ध्यान देना है कि जैसे पिछले क्वेश्चन में भी औसत व्यय है तो आपको डाटा उसका डायरेक्ट नहीं लेना है, आपको क्या करना है कि आपको फिर से निकालना है कि भारत का व्यय कितना है, औसत व्यय कितना है, तो दोनों का फिर अनुपात हम लोग लेने का प्रयास करेंगे। और आखिरी क्वेश्चन क्या है कि भारत का व्यय कुल व्यय का कितना प्रतिशत है। तो मतलब कितना कुल व्यय है, जितना होगा उसको जोड़ देंगे, फिर भारत का व्यय क्या है उसका हम लोग प्रतिशत निकाल लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग डिस्कस करेंगे कि आपको किस प्रकार से उत्तर लिखना है। तो सबसे फ्रेंड्स आपको स्टार्ट जब भी करना है कोई भी क्वेश्चन, तो आपको क्या करना है कि आपको पहले इंट्रो लिखना है, इंट्रोडक्शन लिखना है। तो इंट्रोडक्शन में क्या लिखेंगे, तो देखिए आपको भी यही जो पैटर्न जो है फॉलो करना पड़ेगा कि नीचे दिया गया टेबुलर आलेख, मतलब कि कोई भी क्वेश्चन होगा आपको एक टेबुलर आलेख बनाने की आवश्यकता है, आपको बनाने पर इसके ही नंबर मिलते हैं। उसके बाद क्या लिखना है कि प्रश्न में दिए गए बार ग्राफ, जिससे देख लीजिए यहाँ पे दिखा हुआ है, जो लिखा हुआ उसी लिखना है कि प्रश्न में दिए गए बार ग्राफ में विभिन्न देशों द्वारा रक्षा व्यय वही उतार देना है, फिर को सम्मिलित रूप से दर्शाता है। तो हम लोगों ने भी लिख दिया, क्या लिखा है कि नीचे दिया गया टेबुलर आलेख प्रश्न में दिए गए बार ग्राफ में विभिन्न देशों द्वारा रक्षा व्यय को सम्मिलित रूप से दर्शाता है। तो हम लोग टेबुलर आलेख जो हम लोगों ने चर्चा किया अब उसके बारे में लिख दिया। क्या देश के नाम, देश के नाम कौन है, भारत, पाकिस्तान, अमेरिका, रूस, चीन, ब्रिटेन, उसके बाद कुल कर दिए, कुल कितना व्यय होगा, फिर रक्षा व्यय अरबों में, ये सब भी लिखना आपको जरूरी है कि इसमें 600, 420, तो टोटल भी कितना हो गया। आपको ये कैलकुलेटर से करना है, हाथ से नहीं, क्योंकि आपको इतना प्रेशर रहेगा कि आप गलत कर सकते हैं। इसलिए मैं बार-बार आपको बता रहा हूँ कि एग्जाम में कैलकुलेटर अलाउ है, आप कैलकुलेटर लेके जाए और इसको उपयोग में लाए। तो कुल कितने आ गए, 4140 आ गया। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग एक एक क्वेश्चन को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या था कि भारत के व्यय और पाकिस्तान के व्यय का अनुपात क्या है। तो फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन लिखा है ये बस आपके लिए लिखा, आपको नहीं लिखना, आप सिर्फ क्वेश्चन नंबर, सीरियल नंबर लिख के आप शुरू कर सकते हैं, क्योंकि आपको दिक्कत ना हो इसलिए मैंने साथ में क्वेश्चन भी सामने लिख दिया। तो फ्रेंड जब भी स्टार्ट करना है आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। सबसे पहले आपको लिखना है प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार के बाद कोमा भी देना है, याद रखिएगा यहाँ पे आप गलती करिएगा नहीं। सबसे पहले हम लोग क्या लिखें, प्रश्नानुसार। फिर हम लोगों ने क्या किया, भारत द्वारा रक्षा में किया गया व्यय, भारत के द्वारा भी लिख सकते हैं, तो कितना किया गया, 600 अरब डॉलर, ये भी लिखना फ्रेंड्स कि सिर्फ 600 नहीं लिखना, अरब डॉलर भी लिखना है। दूसरा क्या है, पाकिस्तान द्वारा रक्षा में किया गया व्यय 420 अरब डॉलर। फिर भारत और पाकिस्तान द्वारा रक्षा व्यय का अनुपात क्या है, तो वो क्या लिख दिए 600 अनुपात 420। तो कितना अनुपात, फिर फ्रेंड्स एक सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपको यहाँ पे कट्टम कुट्टी नहीं करना है, जो भी है डायरेक्ट लिखना है, जो भी कट्टम कुट्टी करना आपको रफ पेज में करना है, क्योंकि आपके पास कैलकुलेटर, इसलिए आपको कट्टम कुट्टी इसमें अलाउ नहीं होता। तो क्या हो गया रेशियो दस रेशियो सात। और सबसे इंपॉर्टेंट कि अंत में सिर्फ आप दस रेशियो अनुपात सात नहीं लिख सकते हैं, आपको उत्तर भी लिखना पड़ेगा। तो अंत में क्या लिखिएगा, अतः, फिर कोमा, फिर अविष्ट अनुपात दस अनुपात सात, अलाव ब्रैकेट में अंत में उत्तर आपको लिखना ही लिखना है। अगर आप उत्तर नहीं लिखते हैं तो एग्जामिनर को पता नहीं चलेगा कि कैसे आप इसका उत्तर आया है कि नहीं है। जब तक आप लिखेंगे तब तक वो मानेगा नहीं कि आपका ये उत्तर है। तो फ्रेंड्स आप लोग समझ गए हैं, उसी प्रकार सब में स्टेप फॉलो करना है। जैसे प्रश्नानुसार फिर कोमा, यहाँ पे आपको एक नंबर मिलेगा, फिर आप क्या कंटेंट लिख रहे हैं, स्टेप फॉलो कर रहे हैं, उसके नंबर मिलेंगे, अतः के बाद कोमा है उसके, फिर अविष्ट अनुपात कितना है वो उसके नंबर मिलेंगे, फिर अंत में जो उत्तर लिख रहे हैं उसके एक नंबर मिलेंगे। टोटल मतलब इसका जो मार्किंग होता है वो छः मार्क्स का होता है, वो विभिन्न विभिन्न पहलुओं पर देखा जाता है। चलिए फ्रेंड्स अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं कि सभी छह देशों द्वारा औसत खर्च अरब डॉलर में क्या है। तो फिर क्या करना है फ्रेंड्स, उसी प्रकार प्रश्नानुसार जो वहाँ पे फॉलो किए तो वही करना है, कोमा देना है। फिर भारत द्वारा रक्षा में किया गया व्यय लिख दिए, फिर पाकिस्तान का लिख दिए, अमेरिका का लिख दिए, रूस का लिख दिए, चीन का लिख लिए, ब्रिटेन का लिख दिए। अब फ्रेंड्स आना है कि यहाँ पर आप लोग को सीखने की बात है कि सभी देशों द्वारा रक्षा में कुल व्यय, अब जितने भी कुल व्यय है ना फ्रेंड्स, तो आपको क्या करना है, ब्रैकेट के अंदर लिखना है। क्योंकि आप जानते हैं ना कि जैसे आप चेक लिखते हैं तो चेक में क्या होगा, अगर आप उसमें ब्रैकेट या कुछ नहीं करिएगा, अगर वहाँ पे स्लैश नहीं मारिएगा तो क्या होगा, कोई बाद में अंत में एक जीरो बढ़ा सकता है, जिस कारण से क्या होगा, आपको नुकसान हो सकता है। उसी प्रकार यहाँ भी देखा जाता है कि हमेशा जो है आपको ब्रैकेट के अंतर्गत रखना पड़ेगा। तो हम लोगों ने ब्रैकेट के अंतर्गत क्या किया, सारे कैलकुलेशन को किया, फिर अंत में क्या लिख दिया, इकतालीस सौ चालीस अरब डॉलर। अरब डॉलर मत भूलिएगा लिखने के लिए। फिर क्या था कि सभी देशों द्वारा औसत खर्च कितना कर दिए, इकतालीस सौ चालीस बाय छः। तो इसको फ्रेंड्स हम लोगों ने कट्टम कुट्टी नहीं किया, क्यों? क्योंकि रफ में करना है। क्यों करना है? क्योंकि आपके पास कैलकुलेटर अलाउ है और जितने भी कैलकुलेशन करने हैं आपको कैलकुलेटर के द्वारा ही करना है। और अंत में जो मैंने आपको सिखाया क्या, अतः, उसके बाद कोमा, फिर अविष्ट औसत। तो देख लीजिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या था, अविष्ट अनुपात मतलब हेंस रेशियो हेंस एवरेज, तो मतलब क्या जो है आपको मतलब अतः मतलब हेंस, अविष्ट मतलब क्या होता है रिक्वायर्ड, रिक्वायर्ड औसत मतलब एवरेज, और यहाँ पर क्या था अविष्ट अनुपात, मतलब जो क्वेश्चन में आपको डिमांड किया उसके हिसाब से आपको लिखना है। फिर 690 अरब डॉलर, अंत में क्या बोला था फ्रेंड्स कि ब्रैकेट में आपको उत्तर लिखना है, क्योंकि एग्जामिनर को कैसे पता चलेगा कि आपका यही उत्तर है, वो जानता है लेकिन फिर भी आपके हिसाब से जाना चाहिए कि आप जान रहे कि नहीं कि यही उत्तर की आप और आगे कुछ करना चाहते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब तीसरा क्वेश्चन देखते हैं कि अमेरिका का व्यय भारत की तुलना में कितना अधिक है। तो फिर से फ्रेंड्स हम लोगों को वही स्टेप फॉलो करना है, क्या करना है, प्रश्नानुसार जो लिखना था लिख लिए। फिर अमेरिका के द्वारा रक्षा में किया गया व्यय 1020 अरब डॉलर, अरब डॉलर आपको मिस नहीं करना है। फिर भारत के द्वारा रक्षा में किया गया व्यय 600 अरब डॉलर, अमेरिका का व्यय भारत की तुलना में अधिक, कितना अधिक है? तो मैंने फिर क्या किया फ्रेंड्स, आपको पहले ही बताया कि आपको ब्रैकेट में लिखना है, तो 1020 माइनस 600 को क्या किया, ब्रैकेट में क्लोज, और इसका जो भी कैलकुलेशन है मैंने कैलकुलेटर से किया और कोई कट्टम कुट्टी ना करके 420 अरब डॉलर लिख दिया। फिर अंत में आपको क्या स्टेप फॉलो करना है, अतः फिर कोमा, मतलब हेंस रिक्वायर्ड डिफरेंस, क्योंकि यहाँ तुलना न किया गया है तो अभिष्ट अंतर तो कितना हो गया 420 अरब डॉलर। अब ब्रैकेट में क्या कर दिया, उत्तर मैंने लिख दिया। तो फ्रेंड्स आपको सारे स्टेप आपको समझ में आ रहा होगा कि आप जो बड़े क्वेश्चन हो छोटे क्वेश्चन, आपको इसी प्रकार स्टेप फॉलो करना है। अगला क्वेश्चन क्या है कि भारत के व्यय और औसत व्यय का अनुपात क्या है। तो फिर मैंने वही किया कि प्रश्नानुसार कोमा, फिर भारत के द्वारा रक्षा में किया गया व्यय वो लिख दिया, पाकिस्तान के द्वारा वो लिख दिया, अमेरिका के द्वारा वो लिख दिया, रूस के द्वारा वो लिख दिया, चीन, ब्रिटेन। फिर अंत में क्या किया, सभी देशों द्वारा रक्षा में कुल व्यय कितना हुआ। फिर फ्रेंड्स आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, मैंने क्या किया, सबको ब्रैकेट के अंतर्गत कैलकुलेशन किया गया। अगर ब्रैकेट नहीं करिएगा आपका यहाँ भी एक नंबर कट सकता है। फिर कितना आ गया, 4140 अरब डॉलर आया। फिर सभी देशों द्वारा औसत खर्च, अब सभी देशों द्वारा औसत खर्च निकाल दिया, छः था देश तो छः का औसत कर दिया तो 690 अरब डॉलर। अब क्वेश्चन में क्या बोला था, भारत के व्यय और औसत व्यय का अनुपात क्या है, तो भारत का व्यय 600 अरब डॉलर और रेशियो करके 690, तो अतः अभिष्ट क्या करना है, अनुपात, जो क्वेश्चन में बोला वही करना है। हेंस रिक्वायर्ड रेशियो कितना आ गया, बीस रेशियो तेईस, ब्रैकेट में क्या कर दिया, उत्तर लिख दिया। तो फ्रेंड्स आप हमको समझ में आ रहा है कि आपको भी बहुत अच्छे प्रकार से सभी बारीकी जितने भी पहलू आपको स्टेप फॉलो करना है आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए फ्रेंड्स अब आखिरी क्वेश्चन देखते हैं। आखिरी क्वेश्चन क्या है कि भारत का व्यय कुल व्यय का कितना प्रतिशत है। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे क्या निकालना है, प्रतिशत निकालना है। फिर क्या करना है, प्रश्नानुसार, फिर कोमा। यहाँ पे याद रखिएगा फ्रेंड्स कि आप प्रश्नानुसार के बाद कोमा को नहीं छोड़िएगा, नहीं तो आपके एक नंबर यहाँ भी कटेंगे। फिर भारत के द्वारा रक्षा में किया गया व्यय जितना था लिख दिए, पाकिस्तान के द्वारा रक्षा व्यय जितना था लिख दिया, अमेरिका के द्वारा जितना था वो भी लिख दिए, रूस, चीन, फिर सब कुछ लिख दिए। फिर क्या लिखे, सभी देशों द्वारा रक्षा में किया गया व्यय, तो फिर उसको भी ब्रैकेट में हम लोगों ने लिख दिया, ब्रैकेट में ही लिखना है फ्रेंड्स। उसके बाद कितना आ गया, इकतालीस सौ चालीस अरब डॉलर। फ्रेंड्स एक बात यहाँ पे और आपको गौर करने वाली बात है कि आपको अलाइनमेंट जो है वो हमेशा आपको सीधा रखना, जैसे प्रश्न अनुसार भारत, पाकिस्तान, अमेरिका, रूस, इस सबको एक तरह, और जो इक्वल टू साइन है कोशिश करिएगा कि जितने भी इक्वल टू हैं सब एक समान ही हो, जो देखने में भी अच्छा रहता है उसके भी अच्छे नंबर मिलते हैं। आप इधर कहीं जिग जैक में आप बराबर इक्वल टू ये सब नहीं करना है। फिर हम लोगों ने क्या किया, भारत का व्यय का कुल व्यय का प्रतिशत, अब भारत का व्यय और कुल व्यय का प्रतिशत, भारत का व्यय कितना था 600 और कुल व्यय कितना था बटा में कितना हो गया इकतालीस सौ चालीस। अब प्रतिशत निकालना है तो 100 से मल्टीप्लाई करके ब्रैकेट में कर दिए। अब इसका जो भी कैलकुलेशन था मैंने कैलकुलेटर से रफ में किया और यहाँ पे कोई कट्टम कुट्टी नहीं किया, और अंत में क्या लिखा, अतः अविष्ट प्रतिशत।
अतः के बाद क्या किया, कोमा दे, कोमा दे दिए। अब इस प्रतिशत कितना है, चौदह पॉइंट फोर नाइन प्रतिशत। अब ब्रैकेट में उत्तर आपको देना अति आवश्यक है, अगर नहीं दीजिएगा तो एग्जामिनर को पता नहीं चलेगा कि आप उत्तर दे रहे हैं या और आपको स्टेप करना है। तो इसीलिए फ्रेंड्स आपको मैंने जितने भी स्टेप हैं देख लीजिए। पहला आपको नंबर यहाँ पे मिलेगा प्रश्न अनुसार कोमा, एक नंबर यहाँ पे। फिर जो भी आपने कैलकुलेशन किया, जो स्टेप फॉलो किया, अलाइनमेंट यूज किया, उसका एक नंबर, दो नंबर वहाँ। फिर आप जो कैलकुलेशन किया ब्रैकेट में किए हैं कि नहीं किए हैं, उसका एक नंबर वहाँ पे, तीन नंबर मिल गया। फिर आपको जितना भी कैलकुलेशन है उसका सही उत्तर है कि नहीं, चार मिल गया। फिर अतः के बाद कोमा लिखे हैं कि नहीं, उसका पाँच मिल गया। और अंत में जाके उत्तर लिखे हैं कि नहीं, मतलब कि आंसर आ गया, आपको एग्जाम को, एग्जामिनर को दिखाना पड़ेगा। अगर वो आप दिखा दिए तो आपको एक नंबर वहाँ भी मिलेगा। तो टोटल आपको छः नंबर इस प्रकार से आपका जो marking step by step follow होते हैं वो इस प्रकार होता है, जो मैंने आपको बारीकी से सब कुछ बताने का प्रयास किया है। तो फ्रेंड्स आपको मैं हर तरह का क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, सब तरह का क्या करना है कि सबको मैं स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या है, जब भी आप प्रश्न को स्टार्ट करते हैं तो एक ये लाइन जो स्टार्टिंग का इंट्रोडक्शन आप जरूर बनाएं कि नीचे दिया गया, मतलब ये लाइन फिक्स है, नीचे दिया गया टेबुलर आलेख, जो आलेख आप बना रहे हैं उसमें आप क्या दिखा रहे हैं, क्या दिखा रहे हैं, प्रश्न में दिए गए, प्रश्न में दिए, क्या प्रश्न में दिया गया, तो आप देख लीजिएगा प्रश्न में क्या दिया गया था कि बार, बार ग्राफ में विभिन्न देशों द्वारा रक्षा, रक्षा व्यय को, रक्षा व्यय लिखा हुआ था। उसके बाद हम लोग को फिर लिखना है को सम्मिलित रूप से दर्शाता है, या कुछ और होगा तो वहाँ पे भी सम्मिलित रूप से दर्शाता है। जो बीच में है कि बार ग्राफ में विभिन्न देशों द्वारा रक्षा व्यय, ये जो है हर क्वेश्चन के लिए अलग-अलग जो डिमांड करेगा उसके हिसाब से होगा, नहीं तो जितने भी हैं सारे को कॉपी पेस्ट करना है। फिर देश का जो है वो लिख देना, और अंत में क्या है जो रक्षा व्यय है वो लिखना, फिर अंत में टोटलिंग करना है। तो फ्रेंड्स आपको मैं अलग-अलग तरह के क्वेश्चन को लेकर आके आपको हर तरह का स्टेप बाय स्टेप बताने का प्रयास करूंगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you and have a nice day.